हाई गूर्णिंग एस्टुडेंट्स वेलकम टॉ आई आई टे स्मार्ट रर्ण आज मैं आपको टुवेल्थ हिंदी का पदखंड का नौमा चेप्रे कंप्लीट कराने जा रहा हूं वह आपको लिखा गया है मोक्ति बोद के द्वारा मीडिया कसे कषड करते हैं कि मुक्ति बोद का जन्म अस्थल कहा है तो मुक्ति बोद का जन्म अस्थल जो है वोहाई श्योपूर इसलिए आपके right option जाएगा B चारी नेस्ट वोद की कविता भाई की जो कविता है वह जन जन का चेहरा एक है इसलिह आपके right सब्सक्राइब देखते हैं कि कौन से किर्थी मुक्ति बोध की नहीं है तो मुक्ति बोध की जो किर्थी नहीं है वह है विखिरे मोती इसलिए आपका राइट अप्शन जाएगा डी कौन सी रचना मुक्ति बोध की नहीं है तो मुक्ति बोध की इसमें से कौन सी रचना नही है तो बिहारी पुनर मुल्यांकन जो है वो मुक्तिवोध की रचना नहीं है इसलिए आपके राइट ऑप्शन हो जाएगा बी चलिए नेक्ते हैं कि मुक्तिवोध इसने दिग विजय महाविद्याले राजनाद गाउं में परधाना ध्यापक के पद पर कब से काम करना प्राणा में किया था इन्होंने काम करना शुरू किया था इसलिए पर राइट ऑप्शन हो जाएगा बी नेक्स कॉस्चन है कि हिंदी साहित्ते में गजानन इनका रूप में हिंदी साहित्ते में गजानन माधब मुक्तिवोद का उध्य कैसे कभी के रूप में हुआ है इनका परियोगवादी कभी के रूप में हुआ है इसलिए आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा ए चले नेक्स कॉस्चन देख लेते हैं कि एक साहित्ते की सायर जो है वह आपका रचना है मुक्तिवोर की इसलिए आपका राइट ऑप्शन जाएगा सी नेक्ट वोचन है कि नया साहित्य का संदर्य सास्त्र के लेखक है तो नया साहित्य के संदर्य सास्त्र के जो लेखक है वह आपके मुक्तिवोर इसलिए आपका राइट ऑप्शन जाए इसलिए आपके राइट अप्शन हो जाएगा एक अगे द्वारा संपादित तार सब्टक के एक कवी के रूप में कौन सामने आए है तो यह जो है मुक्तिबोद क्या था एसलिए आपके राइट आप्शन हो जाएगा सिर्फ को सब्सक्राइब। तो यहां पर जो मुक्तिबोध की रचना है वह है मुकुल इसलिए आपके right option जाएगा D next question है कि मुक्तिबोध किस सब्तक के कभी थे तो मुक्तिबोध जो थे आपके तार सब्तक के कभी थे इसलिए आपके right option जाएगा A कोन सी रचना मुक्ति बोध की है दो मुक्ति बोध की जो रचना है वहाँ चान का मूठेड़ा इसलिए आपका राइट ऑपसे रहेगा G इसलिए कोशन है, कि ऑगर है माढ़ मुक्ति बोध का जन्म कहा हुआ था तो मुक्ति बोध neutron का जो जन्म हुआ था वह हुआ था 36 गड़ में इसलिए आपका राइट ओप्शन हो जाएगा सी चलिए नेक्ट कॉशन देखते हैं कि मुक्ति बोध के पिता का नाम जो था कि इसलिए आपके राइट ओप्शन हो जाएगा सी कॉशन है कि मुक्ति बोध कि मुद्य गोषदन का समपादन किया था इसलिए आपका राइट ओप्शन हो जाएगा बी नक्कॉष क्कॉशन nude की कुण सी किर्सी मुक्ति बोध की नहीं है चंदर गुप्टर जो है किर्ती वो मुक्ति बोध की नहीं है इसलिए आपके right option जाएगा B देखते हैं कि कमायनी एक पुनर विचार के रचाईता है तो कमायानी एक पुनर विचार के रचाहिता जो है वो डाक्टर रामविलास सर्मा है इसलिए आपका राइट ओप्शन जाएगा बी नेक्ष कोशन है कि गजानन माधब मुक्ति बोध का जन्म कब हुआ था तो मुक्ति बोध का जो जन्म हुआ था तेरह नमंबा उनजसो सत्रों को हुआ था इसलिए आपका राइट ओप्शन जाएगा एचले नेक्ष कोशन देख लージख लेते हैं कि मुक्ति बोध ने नागपूर से निकलने वाली किस पत्र का संपाधन किया था तो इन्होंने जो संपाधन कीया था सो नया नाखूंग का किया था इसलिए आपके right option जो है वह जाएगा C next question है कि जंजन का चेहरा एक के रचनाकार है तो जंजन के चेहरा एक के रचनाकार जो है वह गजानन माधब मुक्ति बोध है इसलिए आपके right option जाएगा A किसंक्ति देखते हैं कि मुक्ति भौध ने सितारा किसे कहा है मुक्ति भौध ने सितारा जो है वह जनता को शर्फिंज आफ टॉ supports sergeant के डिक सिर्फरकविता किसकी ना तोल Catholics नंज Whenever निराला किस तरह कह साल तो मुक्ति बौध निराला जी जो है व्युवये है करांती कारी इसलिए आपका राइट ऑप्षें हो जाएगा सी इस तरीके से मैंने आपको जो है नौवाद सब्सक्राइब जरूर कर ले ताकि आपको सभी वीडियो का करिकेशन मिलता रहा है आज के वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में